तो नेक्स्ट निर्णय निर्माण के कारक व विचारक, तो ग्राहम टी एलिसन इसके महत्वपूर्ण थिंकर हैं या विचारक हैं। नौकरशाही व नेतृत्व राजनीति उन्नीस सौ बासठ के क्यूबा मिसाइल क्राइसिस के संदर्भ में उन्होंने अध्ययन किया था। तो इनका मानना है कि नौकरशाही नौकरशाही प्लस जो नेतृत्व राजनीति होती है, नेतृत्व में जो नेता बैठे होते हैं वो निर्णय लेते हैं। बर्क एवं ग्रीनस्टीन वियतनाम संकट के संदर्भ में ये परामर्शी व राजनीतिक पर्यावरण को महत्वपूर्ण मानते हैं कि आपका राजनीतिक पर्यावरण कैसा है, उस हिसाब से निर्णय लिए जाते हैं। स्नाइडर विदेश नीति संबंधी निर्णयों में अंतर्राष्ट्रीय स्थितियां नहीं बल्कि व्यक्ति महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि निर्णय निर्माण अंततः एक व्यक्ति ही लेता है। तो 1971 का जब भारत और पाकिस्तान का युद्ध हुआ था तो इसमें क्या अंतर्राष्ट्रीय स्थितियां महत्वपूर्ण नहीं थी, क्यों उस समय भारत की स्थिति कोई सुदृढ़ नहीं थी, तो वैसे अलग से लगा हुआ था, चाइना अलग भारत के पीछे पड़ा हुआ था, लेकिन एक व्यक्ति जो कि इंदिरा गांधी थी उनको निर्णय लेना था, उन्होंने लिया, क्या खूब निर्णय लिया। तो यही बात है। स्नाइडर अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का मुख्य करता है, यानी मेन एक्टर है। कौन? स्नाइडर अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का मुख्य करता है, मुख्य का मुख्य कर्ता राष्ट्र को नहीं बल्कि व्यक्ति या अथवा नेता, व्यक्तिगत कारण को मानता है। तो राष्ट्र नहीं है मुख्य कर्ता, कौन है? व्यक्ति है, नेता है। तो मोदी जी होंगे जो मुख्य कर्ता होंगे अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में, मेन एक्टर होंगे। इंडिया या एक्टर महत्वपूर्ण नहीं होगा। जबकि हेराल्ड स्प्राउट और मार्गरेट स्प्राउट निर्णय निर्माण में पर्यावरण को महत्वपूर्ण मानते हैं। तो चूंकि अब पर्यावरण भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है निर्णय लेने में, तो अब मोदी जी का जो वातावरण है, या जिस पृष्ठभूमि है, जिस पर्यावरण से वो निकल कर आए हैं, तो वो संघ की विचारधारा से निकल कर आए हैं। तो जो उनके फैसले होते हैं ज़्यादातर संघ के फैसले पे उन पे छाप रहती है। तो यही बात है कि जो पर्यावरण होगा या आपकी जो जैसे भारत और पाकिस्तान, भारत और पाकिस्तान के रिश्ते क्यों नहीं सुधर रहे हैं? क्योंकि पर्यावरण ऐसा है, पर्यावरण ऐसा है, क्योंकि दोनों की जो सरकारें हैं, जो लोग हैं, सबसे पहले तो लोग भी आपस में संबंध नहीं रखना चाह रहे हैं। दूसरा, जो वहाँ की मिलिट्री है उसका हित है, उसके हित है भारत से संबंध न रखने में। और इंडिया भी अब जिस जिस प्रकार से हिंदूवादी राष्ट्र, हिंदूवादी जो विचारधारा है लेकर चल रहा है, तो वहाँ भी भारत को दिक्कत आने वाली है पाकिस्तान से संबंध रखने में। एस बी एस निर्णय निर्माण के महत्वपूर्ण तत्व क्या है? व्यक्तित्व यानी पर्सनालिटी, तो सबसे महत्वपूर्ण तत्व है नेहरू, इंदिरा गांधी, मोदी का व्यक्तित्व। पर्यावरण आंतरिक व बाह्य का महत्वपूर्ण तत्व होते हैं। निर्णय निर्माण की प्रक्रिया, तो स्नाइडर के अनुसार इसमें तीन तत्व होते हैं। पहला, नेता की क्षमता। तो हम देखते हैं कि मनमोहन सिंह जी थे, उन्हें मौनी बाबा कहा जाता था। मौनी बाबा क्यों? क्योंकि वो कुछ बोलते ही नहीं थे, कोई निर्णय ही नहीं ले पाते थे। और उनके ऊपर किसका सबसे ज़्यादा प्रभाव रहता था? सोनिया गांधी, तो भले ही वो प्रधानमंत्री थे, लेकिन मुख्य नेता कौन थे? सोनिया गांधी थे। जो उनका व्यक्तित्व था, उनकी स्वयं की क्षमता थी, पोजीशन थी, वो सही नहीं थी, इसलिए वो निर्णय नहीं ले पा रहे थे। मोदी जी बहुत सख्त निर्णय ले पा रहे हैं, क्यों? क्योंकि अपने दम पे चुनाव जीत के आए। तो ये अलग अलग क्षमता होती है नेता। सूचना ज़्यादा या विश्वसनीय सूचना से ज़्यादा अच्छा निर्णय लिया जा सकता है। तो ऐसा क्यों होता है कि यूएसए, इजराइल जैसे जो देश हैं, सूचना या कहीं भी हमला कर देते हैं, कहीं से भी अपने जो दुश्मन है उसको मार गिराते हैं। क्यों? क्योंकि उनका जो सूचना तंत्र है, फॉर एग्जांपल यूएसए का सीआईए और इजराइल का मोसाद, ये इतना तीव्र है या इतने इनके पास इतने ज़्यादा इन्फॉर्मेशन और इतने क्वालिटी इंफॉर्मेशन आती है कि ये उस पर रिएक्ट करके और ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को अचीव कर लेते हैं। भारत के पास वो निर्णय निर्माण की प्रक्रिया धीमी क्यों रहती है? क्योंकि सूचनाओं का अभाव, सूचना जो आती भी है तो वो विश्वसनीय नहीं रहती। प्रेरक, अभिप्रेरक तत्व या अभिप्रेरणा, तो मोटिवेशन कहाँ से मिलता है? तो नेता को उसका मनोविज्ञान, धार्मिक प्रवृत्तियाँ, पूर्वाग्रह आदि प्रभावित करते हैं। तो इंदिरा गांधी को उनकी जो मनोवृत्ति थी, धार्मिक प्रवृत्ति, पूर्वाग्रह थे, प्रभावित कर रहे होंगे। मोदी जी को उनकी धार्मिक प्रवृत्तियाँ और पूर्वाग्रह प्रभावित कर रहे हैं निर्णय लेने में। तो ये सब चीज़ें आती हैं। निर्णय निर्माण सिद्धांत की विभिन्न धाराएँ, streams of decision making theory, व्यक्ति व्यक्तित्व कारक अध्ययन, इसमें अलेक्जेंडर जॉर्ज व जूलियट जॉर्ज आते हैं। निर्णयकर्ता के व्यक्तित्व का अध्ययन करना, इसके लिए उसके जीवनी का अध्ययन किया जाता है। जॉर्ज व जॉर्ज ने वुडरो विल्सन के जीवन, कार्य व व्यक्तित्व का अध्ययन किया। तो अगर आपको किसी भी निर्णयकर्ता को समझना है तो उसके जीवनी को पढ़ो। जैसे मोदी जी के निर्णय को समझना है तो उनके जीवनी आप पढ़ो। रोजनो और जोसेफ नाय जॉर्ज बुश के व्यक्तित्व का अध्ययन करते हैं। फिर जिराल्ड डब्ल्यू अलेक्जेंडर ने इराक पर मार्च 2003 में अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्ज डब्ल्यू बुश के युद्ध निर्णय का लोकतांत्रिकरण के संदर्भ में विश्लेषण किया। फिर परिवेश अध्ययन, एनवायरमेंटल फैक्टर, तो हेराल्ड स्प्राउट व मार्गरेट स्प्राउट इससे संबंधित हैं। इसमें पर्यावरणीय तत्वों को महत्वपूर्ण माना जाता है। ये पर्यावरण की महत्व पर्यावरण की परिभाषा एक परिवेश या वातावरण के रूप में करते हैं, जिसमें एक सक्रियात सक्रियात्मक सक्रा सक्रियात्मक पहलू के साथ साथ मनोवैज्ञानिक पहलू भी होता है। तो इसमें एक एक्टिव एस्पेक्ट होता है प्लस साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट भी होता है। कर्ता अध्ययन, एक्टर स्टडी, स्नाइडर व बर्नार्ड कोहेन करते हैं। एक्टर स्टडी, एक्टर को महत्वपूर्ण मानते हैं, यानी जो नेता होता है उसको महत्वपूर्ण मानते हैं। विदेश नीति का निर्माण किसी भी देश की सरकार द्वारा किया जाता है। सरकार का निर्माण व्यक्तियों से होता है, अंत अतः विदेश नीति निर्माण व्यक्ति द्वारा किया जाता है। विदेश नीति का निर्माण कौन कर रहा है? भारत में तो विदेश नीति के जो विदेश मंत्री हैं वो बहुत बड़े डिप्लोमेट भी रह चुके हैं। तो उनका जो निर्णय है, कुल मिला के सरकार की कौन किससे बनती है? लोगों से बनती है। तो इसे निर्णय भी कौन लेगा? लोग ही लेते होंगे। उसकी दो शाखाएं, बर्नार्ड कोहेन। कोहेन ने विदेश कोहेन ने विदेशी नीति निर्माण में हिस्सा लेने वाली सरकारी व गैर सरकारी कर्मचारियों की पारस्परिक क्रिया का अध्ययन किया है। कोहेन विदेश नीति निर्माण में पांच तत्वों या कर्ता को महत्वपूर्ण मानते हैं। पहला लोकमत या जनमत। तो मोदी जी इतने अच्छे अच्छे निर्णय या इतने सख्त निर्णय कैसे ले पा रहे हैं? क्यों? क्योंकि जनमत उनके साथ है, लोकमत उनके साथ है। हित समूह, तो जो प्रेशर ग्रुप्स होते हैं वो भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं आपके निर्णय लेने में। तो भारत जो श्रीलंका है उसके साथ जो निर्णय लेता है उसमें जो तमिल प्रेशर ग्रुप है वो महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। फिर जनसंपर्क के साधन भी महत्वपूर्ण होते हैं। इसके साथ साथ कार्यपालिका के महत्वपूर्ण पदाधिकारी, विधानमंडल की खास समितियां भी महत्वपूर्ण होती हैं। फिर रोजर हिल्समैन के अनुसार दो महत्वपूर्ण कर्ता हैं, पहला विधायिका, दूसरा कार्यपालिका। हिल्समैन की तरह जेम्स रॉबिन्सन भी विदेश नीति निर्माण में विधायिका व कार्यपालिका के पारस्परिक संबंधों को महत्व देता है। यह अमेरिकन कांग्रेस व कार्यपालिका का अध्ययन करता है। कर्ता अध्ययन का तात्पर्य है उन कार्यकर्ताओं का अध्ययन जो विदेश नीति के निर्माण में वास्तव में हिस्सा लेते हैं। बर्नार्ड कोहेन ने इसमें सरकारी व गैर सरकारी दोनों कर्ताओं को महत्वपूर्ण माना है। इसमें लोकमत, दबाव समूह, मीडिया, विधायिका की समितियां, कार्यपालिका के कार्मिक शामिल रहते हैं, जबकि रोजर हिल्समैन कार्यपालिका व विधायिका को ही महत्वपूर्ण मानते हैं। हिल्समैन वाला दृष्टिकोण ही जेमिन्सन का भी है। व्यक्तित्व कारक पर्सनालिटी फैक्टर जो कि मनोवैज्ञानिक है के तहत अलेक्जेंडर जॉर्ज व जूलियट जॉर्ज ने वुड्रो विल्सन के व्यक्तित्व व उसके राजनीतिक कार्यों पर प्रभाव का अध्ययन किया है। उन्होंने अपनी तकनीकी को परिवर्धन मूलक जीवनी का नाम दिया है। परिवर्धन मूलक जीवनी का नाम दिया है। अब गेम थ्योरी को देखते हैं, खेल सिद्धांत की। दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि इंटरनेशनल जो पॉलिटिक्स होती है, International relation होता है, वहाँ पर खेल खेला जाता है और खेल दो देशों के मध्य खेला जाता है। तो खेल में प्रतियोगिता होती है और प्रतियोगिता में दोनों देश आपस में जीतने का प्रयास करते हैं। तो चीन अलग अपनी चालें चलता है, भारत अलग अपनी चालें चलता है, रसिया अलग अपनी चालें चलता है और यूएसए अपनी अलग खेल खेलता है। खेल सिद्धांत को कॉन्फ्लिक्ट थ्योरी भी कहा जाता है, विरोध सिद्धांत भी कहा जाता है। खेल ये इसमें शतरंज, चौसर या पॉकर इसे कहा जाता है। खेल सिद्धांत में गणितीय प्रतिमानों का प्रयोग किया जाता है, जैसे जोड़ घटाव। तो या तो आपको जीत होगी आपकी या हार होगी, और उसको आप गणितीय प्रतिमानों का उपयोग करके आप उस जोड़ या घटाने का उपयोग करके आप देख सकते हैं कि हम जीते हैं, हम प्लस में हैं या हम माइनस में हैं। एम निकोलसन, एक खेल सामान्य अर्थों में समझा जाने वाला खेल न होकर वास्तव में एक सावधानी पूर्वक और सुस्पष्ट रूप से परिभाषित संघर्ष की परिस्थिति। यद्यपि इसे ताश के खेल की तरह वर्णित किया गया है, फिर भी यह बैठकर खेल की तरह नहीं है। ये बैठक खेल की तरह नहीं, इसमें निरंतर जो एक्टर्स होते हैं, जो नेशंस होते हैं, वो हमेशा एक्टिव रहते हैं। ये हाथ में हाथ धर कर बैठ नहीं सकते हैं, ये बैठ नहीं सकते कुल मिलाकर।
हर खेल का अंत है, पर अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के खेल का कोई अंत नहीं है। तो इंटरनेशनल जो पॉलिटिक्स होती है उसमें खेल हमेशा चलता रहता है। कोई भी बड़ी शक्ति अपने मोहरे उठाकर घर नहीं जा सकती, चाहे वो यूएसए ही क्यों ना हो। खेल सिद्धांत के तहत उन सामरिक परिस्थितियों का अध्ययन किया जाता है जिनमें राजनीतिक खिलाड़ी या राजनेता अपने लाभों या हितों की अभिवृद्धि का प्रयास करते हैं। खेल सिद्धांत का प्रयोग युक्तियुक्त, युक्तिपूर्वक निर्णय लेने में किया जाता है ताकि लाभ अधिकतम हो और हानि कम से कम हो सके। इसे मिनीमैक्स रणनीति या मिनी मैक्सी मिनी सिद्धांत कहते हैं। ये हमने यूटिलिटेरियन पर्सपेक्टिव में जब पढ़ा था तो भी इस पढ़ा था, या रॉल्स के बारे में जब पढ़ा था वहाँ पढ़ा था मैक्सी मिनी प्रिंसिपल। खेल सिद्धांत का सबसे पहले विचार जेम्स वाल्डग्रेव ने जेम्स वाल्ड जेम्स वाल्डग्रेव ने 1713 में दिया था। एंटोइन अगस्टिन कॉर्नॉट ने अपनी पुस्तक Researches into the mathematical principle of theory of wealth, जो कि अठारह सौ अड़तीस में आती है, में खेल सिद्धांत का प्रयोग किया। कॉर्नॉट ने ही सबसे पहले इतिहास के अंत, एंड ऑफ हिस्ट्री शब्द का प्रयोग किया है। उन्होंने इतिहास के अंत का प्रयोग राज्यों के कार्यों की समाप्ति के संदर्भ में किया था, जिसे बाद में फ्रांसिस you Fukuyama ने विचारधाराओं के संघर्ष के अंत के रूप में देखा था और उन्नीस सौ नवासी में शब्द का प्रयोग किया था। फ्रांसिस फुकुयामा ने इसका प्रयोग अपने लेख the end of history and the last man, पूरा लेख था the end of history and the last man, ये उन्नीस सौ नवासी में आता है। मैं बेसिकली ये कहा था जो विचारधाराएं हैं, क्योंकि अब यूएसएसआर है उसका अंत हो गया है, यानी जो कम्युनिस्ट विचारधारा है उसका अंत हो गया है और लिबरल जो विचारधारा है उसने अपनी सार्वभौमिक जीत को इंश्योर कर लिया है। तो अब कन्फ्लिक्ट रह नहीं गया है। कन्फ्लिक्ट ये नहीं रह गया है कि दो विचारधाराएं हैं जब और मतलब केवल एक ही विचारधारा जो कि लिबरल विचारधारा है वो बची है। उन्नीस सौ अट्ठाईस में प्रसिद्ध गणितज्ञ जॉन वान न्यूमैन ने अपने शोध पत्रों में खेल सिद्धांत का प्रयोग किया। न्यूमैन को ही खेल सिद्धांत को विकसित करने का श्रेय दिया जाता है। खेल सिद्धांत की वैश्विक व्यवस्था व्याख्या John John von Neumann John von Neumann व ऑस्कर मॉर्गेनस्टर्न ये अर्थशास्त्री हैं। जॉन वॉन न्यूमैन और ऑस्कर मॉर्गेनस्टर्न ने अपनी पुस्तक the theory of games on economic behaviour, theory of games on economic behaviour behaviour उन्नीस सौ चौवालीस में आती है, में खेल सिद्धांत का वर्णन किया है। इसमें दो व्यक्ति शून्य जोड़ खेल यानी two person zero sum game के माध्यम से खेल का वर्णन किया गया। Two person zero sum game, इसका मतलब क्या हुआ? जीरो सम गेम Two person in for example India और चाइना, इंडिया चाइना दो एंटिटी हैं, ज़ीरो सम गेम यानी कि जहाँ भारत जीत होगी वहाँ चाइना की हार होगी। अगर भारत ने छक्का मारा है तो चाइना माइनस छः में चला जाएगा। तो अगर चीन की कहीं पर जीत हो जाती है इकोनॉमिक स्फीयर में या अन्य जगह, तो यहाँ पर भारत को घाटा होगा। तो एक पर्सन की जीत दूसरे पर्सन की हार कहलाएगी। 1950 में खेल सिद्धांत मुख्य रूप से प्रिजन्स डिलेमा पर केंद्रित था, कैदी की दुविधा के ऊपर केंद्रित था। इसी समय जॉन नेस ने बहुखिलाड़ी खेल के लिए अधिकतम रणनीति का विचार दिया। अधिकतम रणनीति को नेस इक्विलिब्रियम के नाम से जाना जाता है, नेस इक्विलिब्रियम के नाम से जाना जाता है, जिसमें असंयोगात्मक खेलों का भी विश्लेषण किया गया। तो नेस इक्विलिब्रियम संयोगात्मक व असंयोगात्मक में संतुलन स्थापित करता है। Duncan Lewis, H W Ricker, Anatole Rapoport, Thomas Schelling, Martin Kaplan, Richard Stone ने भी खेल सिद्धांत का प्रयोग राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के संबंधों को समझाने के लिए किया। फिर हार्डिन ने अप्लाइड Political theory की समस्याओं को समझाने के लिए खेल सिद्धांत का प्रयोग किया। बयर्ड बयर्ड गर्टनर पिफनर ने उन्नीस सौ चौरानवे में विधि सिद्धांत व विधि शास्त्र यानी लॉ थ्योरी और जूरिस्प्रूडेंस में खेल सिद्धांत का प्रयोग किया। शीत युद्ध के रणनीतिकारों ने खेल सिद्धांत का प्रयोग प्रमुख रूप से किया। शीत युद्ध के बाद इसका प्रयोग जातीय संघर्ष को समझने व उसके समाधानों के प्रयास में किया गया। राजनीतिक वैज्ञानिक थॉमस सेलिंग व रॉबर्ट आउमान ने 2005 में खेल सिद्धांत का प्रयोग किया। उन्हें अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार भी मिला हुआ है 2005 में। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में खेल सिद्धांत का प्रयोग सुबिक, ऑस्कर मर्गेस्टने, कॉल कॉल ने भी किया है। मुख्य विचारक कौन कौन से हैं? तो मार्टिन कैप्लान है, द प्रोसेस ऑफ गवर्नमेंट इनकी पुस्तक है। वान न्यूमैन बुक क्या है? Theory of games and economic behaviour, ये उन्नीस सौ चौंसठ में आती है। Theory of games and economic behaviour. Martin Subic book का क्या नाम है? The use of game theory. Thomas Schelling, Thomas Schelling की पुस्तक का क्या नाम है? Mixed motive game. Mixed motive game का विश्लेषण मुख्यतः सीमित युद्ध और निवारण शस्त्र नियंत्रण हेतु करता है। फिर इसमें द स्ट्रेटजी ऑफ कॉन्फ्लिक्ट और बार्गेनिंग थ्योरी का भी वर्णन किया गया। तो रिकर या राइकर ने अपनी पुस्तक the theory of coalition, theory of coalition में खेल सिद्धांत का प्रयोग अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में गठबंधनों, उदाहरण के लिए नाटो, वार्सा, सेंटो आदि को समझाने के लिए किया, किया है। जबकि थॉमस सेलिंग ने अपनी पुस्तक द स्ट्रेटजी ऑफ कॉन्फ्लिक्ट में संघर्षों को समझाने के लिए खेल सिद्धांत का प्रयोग किया। William H Riker the theory of political coalition इनकी पुस्तक है theory of political coalition. Riker के अनुसार गठबंधन निर्माण के तीन नियम हैं। पहला आकार यानी थ्योरी, आकार बढ़ाने हेतु। तो गठबंधन क्यों किया जाता है?
एक तो आकार आपका बढ़ जाए, जब आकार बढ़ता है तो आपका अगर ग्रुप बड़ा है तो लोग आपसे डरेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा अगर जनता है, ज़्यादा से ज़्यादा जनसंख्या आपके साथ जुड़ी है तो आप लोग आपसे वैसे भी डरेंगे। फिर रणनीति, तो स्ट्रेटजी के तहत इधर उधर होना और असंतुलित नियम, पावर बैलेंस, असंतुलन नियम, पावर बैलेंस नियम। अनातोल रैपोपार्ट ने तीन प्रतिमान मॉडल वाला विश्लेषण किया है। पहला फर्स्ट मॉडल है लड़ाइयों का, इसमें एक राष्ट्र दूसरे को जीतने की कोशिश करता है। दूसरा मॉडल है खेलों का, एक दूसरे को चकमा देकर आगे बढ़ते हैं। और तीसरा मॉडल है बहस का, एक दूसरे के बीच विचार परिवर्तन की कोशिश की जाती है। कैरोल बेल ने शक्ति के साथ वार्ता का सिद्धांत दिया है, शक्ति के साथ वार्ता का सिद्धांत दिया। खेल सिद्धांत की पांच पूर्व महत्वपूर्ण मान्यताएं हैं कि सबसे पहले एक रणनीति होगी आपकी। अगर भारत और पाकिस्तान या भारत और चाइना के बीच, इंडिया और चाइना के बीच खेल हो रहा है, सबसे पहले कुछ रणनीतियां होंगी। इंडिया की क्या रणनीति है चाइना को टैकल करने की, चाइना की क्या रणनीति है भारत को टैकल करने के लिए। रणनीतिक तत्व पर कौशलपूर्ण योजना जिसके द्वारा विरोधी की संभावित चालों को देखकर चालें चली जाती हैं, विरोधी की चाल देखकर पूर्ण रणनीति के तहत चाल चली जाती है। गेम ऑफ बाई चांस नहीं बल्कि गेम ऑफ स्ट्रेटजी से इसमें चला जाता है। तो अगर चाइना भारत को परेशान कर रहा है, चाइना पाकिस्तान को ज़्यादा सह दे रहा है, रसिया के साथ जा रहा है, तो भारत क्या रणनीति अपनाएगा? भारत यूएसए और ईयू के पास जाएगा इनको काउंटर बैलेंस करने के लिए। भारत ब्रिक्स जैसे संगठनों को कमजोर करने का प्रयास करेगा। ये होता है रणनीति कि आप अपने जो विरोधी है उसको देखकर आप रणनीति कैसी बना रहे हैं, पहले से ही आप कैसी रणनीति बना रहे हैं अपने विरोधी को चेकमेट करने के लिए। तर्कसंगत व्यवहार, रैशनल बिहेवियर, खिलाड़ी द्वारा ऐसी चालें चली जाती हैं जिसमें विजय के अधिकतम अवसर हो। इस प्रकार की चालों में शुद्ध युक्तियां भी प्रयुक्त होती हैं और मिश्रित युक्तियां भी प्रयुक्त हो सकती हैं। तो आप मिक्स्ड अप्रोच भी अपना सकते हैं, जैसे भारत कभी-कभी इकोनॉमिक कॉपरेशन भी कर लेता है चाइना के साथ, कभी-कभी चाइना को टैकल करने के लिए यूएसए के साथ अपने आप को खड़ा पाता है। तो यही बात है कि इसमें आप रैशनल बिहेवियर करेंगे, आप सेंटिमेंटल नहीं हो जाएंगे कि हमें रसिया हमारा पुराना दोस्त है तो हम उसके साथ जाके खड़े हो जाएं। आपको समझना पड़ेगा कि वर्तमान की जो परिस्थितियां हैं वो ऐसी हैं कि हम रसिया के साथ चाह कर भी खड़े नहीं हो सकते और रसिया भी हमारे साथ चाह कर भी खड़ा नहीं हो सकता। तो ऐसी स्थिति में हमें सेंटिमेंटल नहीं होना है, हमें रोमांटिसिज्म नहीं करना है, हमें समझना है कि अभी हमारी स्थिति ये है कि हम यूएसए के साथ जाएं तो हमें जाना चाहिए। ये है रैशनल बिहेवियर। भुगतान पे ऑफ, भुगतान के रूप में लाभ या हानि शामिल है। यह सबसे अच्छा पे ऑफ है, यानी खेल का मूल्य कितना है या अंत में पता चलता है। तो आपको क्या मिलेगा, भारत यूएसए के साथ जा रहा है, इसका लाभ भारत को बाद में पता चलेगा, खेल के अंत में।
तो और आपको हमेशा लाभ और हानि दोनों के लिए तैयार रहना पड़ेगा। आप ये सोचें कि नहीं नहीं हमें केवल लाभ ही लाभ हो, हानि हमें ना हो, तो आप गेम खेल ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि गेम में कभी आपको हानि होगी तो कभी आपको लाभ भी होगा। नियम तो इसमें यह बात नहीं थी कि खिलाड़ी तर्कसंगत व्यवहार करेंगे, राष्ट्र नियमों का पालन करेंगे। नियम भौगोलिक, आर्थिक, मनोवैज्ञानिक हो सकते हैं। सूचना या जानकारी तो राष्ट्र को विरोधी के संसाधनों, शक्ति व संभावित चालों की पूरी जानकारी होना आवश्यक है। तो अगर आपको रणनीति बनाना है, किसी को चेकमेट करना है, तो आपको फॉर एग्जाम्पल अगर चाइना को, चाइना और भारत है या भारत और पाकिस्तान है, तो भारत को पाकिस्तान के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए, उसकी कितनी, उसकी कितने संसाधन है, उसके पास कितनी शक्ति है और वो उसकी अब अभी वो क्या कर सकता है। गेम मॉडल तो जीरो सम गेम होता है, नॉन जीरो सम गेम होता है, चिकन थ्योरी होती है और कैदी की दुविधा। तो जो नॉन जीरो सम गेम है ये थॉमस सेलिंग देते हैं, चिकन थ्योरी ये डंकन लुइस की है और कैदी की दुविधा ये प्रोफेसर ठकर या थॉमस सेलिंग की। तो चार प्रकार के खेल होते हैं। Zero sum two person game, इसमें दो ही खिलाड़ी होते हैं, एक का लाभ दूसरे की हानि होती है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर यूएसए और चाइना आपस में लड़े तो इसमें कोई एक जीतेगा कोई एक हार जाएगा, दो ही खिलाड़ी। या तो आपको अधिकतम लाभ हो जाएगा यानी आप सौ सौ ले जाएंगे, या तो आप फिर को आपको जीरो मिलेगा। इसमें ये नहीं है कि पचास पचास मिल जाए, नहीं, एक की हार मतलब दूसरे की जीत। Non zero sum two person game, दो ही खिलाड़ी हैं, एक का लाभ दूसरे की हानि नहीं, दोनों की हिस्सेदारी व लाभ बांटना। तो दो खिलाड़ी हैं, दो ही खिलाड़ी रहेंगे, लेकिन ऐसा हो सकता है कि फिफ्टी फिफ्टी हो जाए, फिफ्टी फिफ्टी हो जाए, आपका भी कुछ लाभ हो जाए और सामने वाले का भी कुछ लाभ हो जाए। Zero sum N person game, दो से अधिक खिलाड़ी, एक को लाभ तो दूसरे को हानि। तो अगर दो से अधिक खिलाड़ी, फॉर एग्जांपल भारत भी है, चाइना भी है, रसिया भी है, यूएसए भी है, तो इसमें यह होगा कि अगर भारत और यूएसए कहीं पर जीतेंगे तो रसिया और चाइना के हित हैं वो प्रभावित होंगे। फिर non zero sum N person game, दो से अधिक खिलाड़ी रहेंगे, दोनों के लाभ और दोनों को हानि होगी। तो अगर जैसे भारत और रूस का कहीं ना कहीं संबंध अच्छे हैं, इतने ज़्यादा भी बेकार नहीं है, भले भारत यूएसए के कैंप में है, तो यहाँ पर फिफ्टी फिफ्टी हो जाएगा, संतुलित हो जाएगा। जीरो सम गेम केवल युद्ध की स्थिति का ही विश्लेषण करता है, किंतु अंतर्राष्ट्रीय स्थिति केवल युद्ध की स्थिति नहीं होती है, इसमें अन्य स्थितियां भी हैं। इसमें चिकन चिकन गेम व प्रिजनर्स डिलेमा गेम भी महत्वपूर्ण है। जीरो सम गेम, इसका अन्य नाम क्या है? कांस्टेंट सम गेम। इसमें परिणाम शून्य आता है, जीरो सम गेम में परिणाम शून्य आता है, एक का लाभ दूसरे की हानि के बराबर होता है। तो अगर भारत जीतेगा तो पाकिस्तान हारेगा, पाकिस्तान जीतेगा तो भारत हारेगा। खिलाड़ी दोषों के मध्य विशुद्ध संघर्ष, विरोधवश दृढ़ प्रतियोगिता होती है, शांति व समझौते की कोई गुंजाइश नहीं होती भारत पाकिस्तान। यह सिद्धांत केवल युद्ध में ही प्रयोग किए जाते हैं। तो ये सिद्धांत केवल युद्ध में ही उपयोगी, युद्ध के समय ही ज़ीरो सम गेम की बात आप कर सकते हैं, एक का लाभ दूसरे की हानि। बाकी तो बिना युद्ध में तो निगोशिएशन चलते ही रहते हैं। हम नेक्स्ट है नॉन ज़ीरो सम गेम। तो इसमें परिणाम कभी शून्य नहीं आता है, अर्थात एक का लाभ दूसरे की हानि के बराबर नहीं। तो इसमें भारत भी कुछ गेन करेगा और पाकिस्तान भी कुछ गेन कुछ गेन करेगा, या यूएसए और इंडिया वाला कैंप भी कुछ गेन करेगा और रसिया और चाइना वाला कैंप भी कुछ गेन करेगा। इसमें संघर्ष और सहयोग दोनों होते हैं। तो है भारत और रसिया के बीच संबंध है, यूएसए और चाइना के बीच कम से कम इकोनॉमिक कोऑपरेशन तो हो ही रहा। सहयोग करेंगे तो दोनों को लाभ करेंगे, संघर्ष तो दोनों को हानि होगी। ऐसा कहा जाता है अगर भारत और पाकिस्तान के बीच इकोनॉमिक कोऑपरेशन हो जाए और संबंध अच्छे हो जाएं तो दोनों देशें दोनों देश एशिया की एक बड़ी अर्थव्यवस्था बन सकती है। सहयोग करेंगे तो दोनों को लाभ होगा ही। नॉन जीरो सम गेम का प्रतिपादक थॉमस सेलिंग है। इसे नोबेल विजेता इसे ये नोबेल विजेता भी है बार्गेनिंग थ्योरी के लिए अपने। फिर नॉन जीरो सम गेम, ये इसके तीन भाग हो सकते हैं। पहला नॉन जीरो सम गेम, ये गणितीय नाम है नॉन जीरो सम गेम। फिर मिक्स्ड मोटिव गेम, तो इसे मनोवैज्ञानिक नाम है मिक्स्ड मोटिव यानी सहयोग और संघर्ष दोनों। इसका प्रयोग सीमित युद्ध या शस्त्र नियंत्रण में किया जाता है। सीमित युद्ध व शस्त्र नियंत्रण में इसका उपयोग किया जाता है मिक्स्ड मोटिव का। और बार्गेनिंग थ्योरी, तो यह शांति यह शांति काल में कूटनीतिक वार्ताओं में उपयोग की जाती है बार्गेनिंग थ्योरी। तो जब भारत और यूएसए की न्यूक्लियर डील हो रही थी तो ये बहुत लंबे समय तक चली थी, क्योंकि भारत की डिमांड कुछ और थी, यूएसए की डिमांड कुछ और थी। जब यूएसए कोई बात मान जाता था तो भारत नहीं मानता था, भारत मानता था तो यूएसए नहीं मानता था। तो ये सब चीज़ें, लेकिन ये चीज़ें कब होती हैं? ये शांति काल के समय होती हैं। युद्ध के समय आप बार्गेनिंग नहीं कर सकते। सौदेबाजी का सिद्धांत विशुद्ध संघर्ष के समय कामयाब नहीं हो सकता, क्योंकि उस समय तो लड़ाई ही होगी, गोली डंडे ही चलेंगे, क्योंकि बल के द्वारा समाधान किया जाता है। युद्ध शुद्ध सहयोग हो तो भी इसका आवश्यकता नहीं पड़ती है। शुद्ध सहयोग भी हो, अगर भारत और भारत और यूएसए के बीच पूरी तरह से सहयोग हो तब भी सौदेबाजी नहीं की जाती, एक दूसरे को म्यूचुअल ट्रस्ट होता है। भारत और रसिया के संबंध कुछ ऐसे ही हैं। Aaron Young, the politics of force, the politics of force colon bargaining in international crisis, ये उन्नीस सौ अड़सठ में इनकी बुक आती है। तो ओरान यंग ये सरल सौदेबाजी कहते हैं, सिंपल बार्गेनिंग, और रणनीतिक सौदेबाजी या युक्त युक्त मूलक यानी स्ट्रेटजिक बार्गेनिंग, दो प्रकार की बार्गेनिंग बताते हैं। तो इसमें सीधे सीधे अंदाजे विरोधी की मंशा के लगाए, इसमें सीधे सीधे अंदाजे लगाए जाते हैं विरोधी की विरोधी की क्या मंशा है, इसमें सरल बार्गेनिंग में सीधे सीधे अंदाजे लगाए जाते हैं कि आपके विरोधी की क्या मंशा है, सूचना का सीधा आदान प्रदान होता है। जबकि जो स्ट्रेटजिक बार्गेनिंग होती है इसमें विभिन्न दांव पेचों का अंदाजा लगाया जाता है। यह अंतर्राष्ट्रीय प्रक्रमों में अधिक जो उन्नयन पूर्ण के बजाय अवपीड़न पूर्ण है यानी कोअर्सिव है।
तो नेक्स्ट है chicken theory, hog dog theory, प्रतिपादक है डंकन लुइस। इसमें खिलाड़ी का उद्देश्य अपने हितों को अपने हितों की अधिकतम पूर्ति होता है, दूसरे के लाभ से उसे कोई मतलब नहीं होता। उदाहरण के लिए क्यूबन मिसाइल क्राइसिस ये उन्नीस सौ बासठ में हुई थी। इसका प्रयोग भी सीमित युद्ध निःशस्त्रीकरण में किया गया था। तो इसमें क्या होता है कि आप अपने आप को अधिकतम लाभ की स्थिति में पाना चाहते हैं और दूसरे का लाभ हो उससे अपने को मतलब नहीं होता है। कगारवाद ब्रिंकमैनशिप, तो ये जॉन फॉस्टर डलेस की कगारवाद थ्योरी चिकन थ्योरी पर आधारित है, जिसमें ये उदाहरण है उन्नीस सौ बासठ का क्यूबन मिसाइल क्राइसिस का, ये रूस का हटना। तो जो ब्रिंकमैनशिप है ये एक ऐसी पॉलिसी है जहाँ पर एक देश ये कहता है कि हम बर्बादी की हद तक जाएंगे, इन द सेंस कि अगर एक सकरी सी रास्ता है और वहाँ पर दो ट्रक आपस में एक दूसरे के सामने से आ रहे हैं, एक उधर से आ रहा है, एक इधर से जा रहा है। तो अब एक ये रास्ता है जो कि वन लेन है, दो एक, एक समय में एक ही ट्रक निकल सकता है। अब दोनों स्पीड से आ रहे हैं, तो फॉर एग्जांपल इधर यूएसआर है, इधर यूएसए, दोनों सामने से आ रहे हैं। तो जॉन फॉस्टर डलेस ये कगारवाद की थ्योरी देता है और कहता है कि यूएसए तब तक पीछे नहीं हटेगा जब तक लास्ट तक, मतलब लास्ट तक ये पीछे नहीं हटेगा। मतलब यूएसए रसिया को ये बता देगा कि यूएसए तो हटने वाला नहीं है, अगर तुमको अपनी जान बचानी है तो पीछे हट जाओ। तो ये अंतिम तक, अंतिम तक उंगली करता रहेगा, बिल्कुल लास्ट तक। और इससे क्या होगा कि यूएसआर को लगेगा कि मिसाइल क्राइसिस में क्या हुआ था कि जो रसिया था, जो यूएसए था, बार बार बोल रहा था हम चलाने वाले हैं, हम चलाने वाले हैं, हम चला देंगे, हम चलाने वाले हैं, बटन रख, बटन रख दिया, टू टू टू, तो उससे यूएसआर पीछे हट गया। तो ये होता है ब्रिंकमैनशिप कगारवाद कि आप बर्बादी की हद तक किसी को चाहो या अंतिम स्टेज तक जाओ। हालांकि यूएसए के दिमाग में भी ये नहीं था, यूएसए को अल्टीमेटली हटना ही था, क्यूबन मिसाइल क्राइसिस में पीछे हटना ही था, लेकिन वो अंतिम तक गया, रिस्क के चरम तक गया कि देखते हैं क्या होता है। और साइकोलॉजिकली यूएसए की, यूएसआर की हार हो गई थी। कैदी की दुविधा, प्रिजनर्स डिलेमा, प्रोफेसर ठकर, ये प्रिजनर्स विश्वविद्यालय और थॉमस सेलिंग इसमें महत्वपूर्ण थिंकर हैं। तो इसमें हमने कैदी की दुविधा बताया भी था कि फॉर एग्जांपल दो दोस्त हैं, एक साथ पकड़े गए हैं कोई जुर्म करते हुए, और जो दरोगा है वो दोनों से अलग-अलग बैठा के विशेष जानकारी ले रहा है और अब क्योंकि दोनों को एक दूसरे पर शक है कि अगर हो सकता है जो मेरा दोस्त है वो सच्चाई बता दे और मैं पीछे रह जाऊं, और दूसरे वाला है उसको भी लग रहा है कि हो सकता है कि वो मेरा दो, जो दूसरा दोस्त है वो सच्चाई बता दे। तो ये हर कैदी की दुविधा रहती है कि कहीं सामने वाला हमसे आगे ना निकल जाए या उसमें बढ़त ना ले ले। इसका उपयोग शीत युद्ध काल में निशस्त्रीकरण वार्ता में हुआ, क्योंकि कैदी की दुविधा शस्त्र प्रतिस्पर्धा यानी शस्त्रों की होड़ बढ़ाती है। कैदी की दुविधा में प्रत्येक राष्ट्र इस बारे में अनिश्चित रहता है कि दूसरे राष्ट्र उसके साथ विवेकपूर्ण व्यवहार करेंगे या अविवेकपूर्ण। तो जैसे ही यूएसएसआर कोई मिसाइल का परीक्षण करता था, यूएसए अगले ही दिन कुछ और कर देता था। तो एक होड़ सी लगी रहती थी, यूएसए अलग यूएसएसआर अलग। तो इससे क्या था कि उनको लग रहा था कि कहीं यूएसए ना आगे निकल जाए, यूएसएसआर को लग रहा था और यूएसआर और यूएसए को लग रहा था कहीं यूएसएसआर ना आगे निकल जाए। तो यह है कैदी की दुविधा। अतः सभी राष्ट्र अविवेकपूर्ण व्यवहार करते हैं, बल्कि इससे होता कुछ नहीं, अल्टीमेटली दोनों को ही नुकसान होगा। अगर दो दोस्त हैं जो कि पकड़े गए हैं एक साथ सेम अपराध में, तो अगर वो एक दूसरे के खिलाफ गवाही देंगे तो दोनों ही पकड़े जाएंगे। अगर वो चुप रहे, कुछ ना कहें, तो हो सकता है बाहर निकल जाए, लेकिन विश्वास नहीं रहता ना। जब विश्वास नहीं रहता तो आदमी फंस जाता है। खेल सिद्धांत ने डिटरेंस हुआ शास्त्र होड़ मॉडल के विकास में योगदान दिया है। वर्तमान समय में भी खेल सिद्धांत की सार्थकता के संदर्भ में जोर्गन बाइबल ने कहा है कि खेल सिद्धांत की सार्थकता आज के युग में इसलिए है क्योंकि यह आर्थिक संघर्ष जैसे कीमत प्रतिद्वंद्विता एवं व्यापार युद्ध ट्रेड वार को समझने में मददगार है। वर्तमान में मुख्य प्रभाव आर्थिक क्षेत्र में देखा जा सकता है। अमेरिका के सैन्य व सामाजिक नीतियों के निर्माण व विश्लेषण में विशेष रूप से लाभप्रद हो सकता है। वर्तमान वैश्विक परिस्थितियों जैसे कि रूस यूक्रेन युद्ध, चीन की बढ़ती विस्तारवादी नीति, देशों के मध्य बढ़ते अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, वैश्विक आर्थिक नीतियों के विश्लेषण खेल सिद्धांत महत्वपूर्ण सिद्ध हो चुके हैं। अब सौदेबाजी यानी बार्गेनिंग थ्योरी देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में हिस्सा लेने वाले देशों कुछ विशेष साझे हित होते हैं, इसी कारण उनके मध्य किसी न किसी प्रकार के सहयोग की गुंजाइश हमेशा विद्यमान रहती है। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में युद्ध संघर्ष का अध्ययन ही महत्वपूर्ण नहीं, बल्कि इसके अलावा अन्य स्थितियों में सहयोग व समन्वय भी होता है। यही सहयोग और समन्वय की स्थितियां सौदेबाजी की स्थितियां कहलाती हैं। भारत और यूएसए के बीच में जो सिविल न्यूक्लियर डील हुई थी, ये बार्गेनिंग थ्योरी का एक उदाहरण आप देख सकते हैं। इसमें सौदेबाजी से आशय अंतर्राष्ट्रीय न्यायकर्ताओं द्वारा राष्ट्रों द्वारा युद्धों संघर्षों को कम करने व रोकने के लिए कुछ समायोजन करने के लिए परस्पर वार्ता करके कुछ समान बातों पर एकमत हो जाता है। इसमें राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था को बनाए रखने और सुचारू रूप से संचालित करने के लिए अपने कुछ हितों को त्याग देते हैं। तो हमने देखा है कि यूएसए और यूएसएसआर ने बहुत सारे लिमिटेशंस लगाए थे मिसाइल परीक्षण में, बहुत सारे स्टार्ट ट्रीटी है, बहुत सारी ट्रीटी ट्रीटियां उन्होंने की थी। क्यों? क्योंकि वो बार्गेनिंग कर रहे थे और जो संभावित युद्ध है उसको रोकने का प्रयास कर रहे थे। सौदेबाजी का सिद्धांत खेल सिद्धांत का विस्तृत रूप है।
सौदेबाजी का सौदेबाजी का सिद्धांत खेल सिद्धांत का विस्तृत रूप है। यह गैर शून्य योग्य खेल यानी zero non zero sum game का ही एक विस्तृत रूप है। प्रतिपादक हैं थॉमस सेलिंग। ये experimental games and bargaining theory देते हैं। सेलिंग ने इसका प्रयोग मुख्यतः अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में किया है। सौदेबाजी सिद्धांत का प्रयोग आज के समय में सबसे अधिक अर्थव्यवस्था या आर्थिक स्थितियों या अर्थव्यवस्था के संदर्भ में किया जाता है। तो सौदेबाजी के तीन दृष्टिकोण हो सकते हैं। पहला, परंपरागत दृष्टिकोण, वार्ता में शामिल पक्षों की प्रेफरेंसेस सूची स्थिर रहे। तो अगर आप अगर भारत और चीन या भारत और यूएसए आपस में समझौता कर रहे हैं तो जो उनकी प्रेफरेंसेस की सूचियां हैं वो स्थिर रहें, ये नहीं कि समय समय पर बदलती रहें। सौदेबाजी का सिद्धांत मानता है कि वार्ता के समय वार्ताधीन द्वारा किसी प्रश्न के बारे में अपनी अधिमान्यता बदलना कभी भी तर्कसंगत नहीं होता है। तो आप पहले तो कुछ बोल रहे थे, बाद में कुछ अलग बोलना स्टार्ट कर दिए, तो ये गलत होता है। ये परंपरागत दृष्टिकोण ऐसा मानता है। वार्ता के समय दोनों पक्ष अपनी स्थिति या मूल प्रस्तावों पर कायम नहीं रहते हैं। दूसरा दृष्टिकोण है, वार्ता क्रम के अनुसार वे अपने प्रस्ताव बदलते रहते हैं। इसका उद्देश्य अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करना है। तो भारत और यूएसए के बीच में सब जब सिविल न्यूक्लियर डील हुई थी तो अगर परंपरागत दृष्टिकोण होता तो दोनों अपने निर्णय पर साझा रहते, लेकिन अगर दोनों अपने निर्णय पर अडिग रहते तो हो सकता है डील ही ना हो पाती। तो अपने अपने निर्णय दोनों बदल रहे थे बीच बीच में, चलो तुम्हारा ये, हमारा ये, हमारा वो, तुम्हारा वो। तो ये अपने अधिक से अधिक लाभ लेने के लिए दोनों निगोशिएशन टेबल पर बैठकर अलग अलग समय पर अलग अलग चीज़ें बोल रहे थे। क्योंकि निगोशिएशन लंबे समय तक चलता है तो जो कंटेंट ऑफ द मैटर है वो बदलता रहता है। तीसरा दृष्टिकोण जोसेफ नेगी ने प्रतिपादित किया। कुछ प्रकार की वार्ताएं ऐसी होती जिसमें कोई भी पक्ष समझौते पर नहीं पहुंचना चाहता, पर कोई पक्ष यह नहीं प्रकट करना चाहता कि वार्ता विफल रही और ऐसी जिद भी नहीं पकड़ना चाहते कि दूसरे पक्ष को मजबूरन वार्ता तोड़नी पड़े। वर्तमान भारत चीन की सीमा विवाद को लेकर यही स्थिति है कि दोनों भी, अब जैसे भारत भी पीछे नहीं हटना चाह रहा और चाइना भी नहीं पीछे हटना चाह रहा, लेकिन दोनों ये भी नहीं दिखाना चाहते हैं कि कल्प्रिट मैं हूँ या कि सामने वाला कल्प्रिट है। दोनों ये चाहते हैं कि मैं कल्प्रिट ना दिखूं, मैं दोषी न सिद्ध हूँ। फिर अर्थवार्ता का सिद्धांत ये क्वाजी निगोशिएशन है, इसे फ्रेड इकले ने दिया है। हाउ नेशंस निगोशिएट, उन्नीस सौ चौसठ में बुक आती है, how nations negotiate. Joseph Joseph Nagy Joseph Nagy diplomacy and diplomacy of disarmament, ये उन्नीस सौ साठ में बुक आती है। सौदेबाजी का सिद्धांत ना तो शुद्ध संघर्ष की स्थिति में प्रासंगिक है और ना ही शुद्ध सहयोग की स्थिति में। अतः यह दोनों स्थितियों में अतः यह दोनों स्थितियों के बीच की स्थिति पर लागू हो सकता है। ना तो शुद्ध संघर्ष में जायज है और ना शुद्ध सहयोग, ये बीच में कहीं तो एग्जिस्ट करेगा, यानी ये कोल्ड वार के एरा में एग्जिस्ट करेगा, जहाँ पर न ज़्यादा कोल्ड वार के एरा में भी जो देतांत पीरियड था, जहाँ पर यूएसए और यूएसएसआर के बीच जो रिलेशन थे वो पिघलने लगे थे। सौदेबाजी की स्थिति में बाधा उत्पन्न होने का प्रमुख कारक सूचना स्तरों की समस्या है। कम्युनिकेशन बहुत बड़ा बहुत बड़ी शॉर्टकमिंग होती है, समस्या होती है सौदेबाजी में। सही व स्पष्ट सूचना नहीं मिलने पर सौदेबाजी में व्यवधान उत्पन्न होता है। उरान यंग संकट वह स्थिति है जिसे सौदा करने वाले पक्ष अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के साधारण प्रभाव से नहीं, से कहीं अधिक प्रतियोगिताकारी समझते हैं। संकट वह स्थिति है जिसे सौदा करने वाले पक्ष अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के साधारण प्रभाव से कहीं अधिक प्रतियोगिताकारी समझते हैं। युद्ध व संकट की स्थिति में अंतर होता है। संकट की मुख्य विशेषता यह है कि इसमें आपसी विश्वास घट जाते हैं और हिंसा के प्रयोग की प्रत्यक्ष संभावना बढ़ जाती है। सौदेबाजी की स्थिति संकट में ही संभव होती है, जब संबंधित पक्ष इसके समाधान में बल प्रयोग से बचने में अपना ही समझते हैं। सौदेबाजी के प्रक्रमों का महत्व 1945 के बाद की अवधि में अधिक रहा है। इक्कीसवीं सदी में यह उपाय प्रभावकारी सिद्ध हो सकता है क्योंकि इस सदी की प्रमुख विशेषताएं हैं शीत युद्ध का अंत, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में विभिन्न शक्तियों का उदय जैसे चीन, जापान, भारत। अंतर आर्थिक मामलों में भी सौदेबाजी कारगर साबित हो सकती है। बढ़ती पर्यावरणीय समस्याओं का समाधान भी इससे हो सकता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो इससे हल की जा सकती हैं सौदेबाजी से। और बार्गेनिंग एक ऐसी चीज़ है जो हमारे नेचर में है। हम सब्जी खरीदने भी जाते हैं तो बार्गेनिंग करते हैं, तो बार्गेनिंग तो नेचर है। अब अगर हॉब्स को माना जाए या Morgenthau को देखा जाए तो नेशंस क्या है? नेशंस व्यक्तियों का समूह ही है ना, व्यक्ति ही तो नेशंस चलाते हैं। वैसे तो नहीं कि भारत सरकार अपने आप चल रही अदृश्य है, उसे कोई चला ही ना रहा है। उसका मुखिया कौन है? मोदी जी। तो वो भी वो भी मानव है, उनकी भी प्रवृत्ति होगी निगोशिएशन करने की। तो निगोशिएशन एक प्राइम इंस्टिंक्ट है किसी भी व्यक्ति का जो व्यक्ति करना चाहता है। तो निगोशिएशन थ्योरी तो हमेशा ही हर क्षेत्र में लागू की जा सकती है, आर्थिक क्षेत्र में, पर्यावरणीय क्षेत्र में, कहीं भी लागू की जा सकती है। तो चलिए, इससे हम लोगों ने परंपरावाद या परंपरावाद परंपरावाद परंपरागत राजनीति, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति वर्सेस विज्ञानवाद को समझा। तो अब आगे हम लोग कुछ और पढ़ेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में। तब तक के लिए good bye, thank you, thank you very much for discussion.